अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो आप सब? अल्हम्दुलिल्लाह मैं एकदम ठीक हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप सब भी एकदम ठीक होंगे। तो जी गोंचू इतना कोई चालाक लोमड़ा है, इसने कब ऐसा बताया है पिटारा के घर में एक एक चीज़ का वीडियो बना के कि घर में तेल भी है, शक्कर भी है, चावल भी है, घी भी है, आटा भी है। कब बताया है आप लोग खुद बताओ। कौसर के घर में एक एक चीज़ बता रहा है, फ्रिज में बर्फ़ जमा हुआ है, यहाँ पे पानी है, यहाँ पे राशन है, यहाँ पे कांदा है। ज़रूरत क्या थी बताने की? क्या जाहिर करना चाहता है, क्या दिखाना चाहता है कि मैंने कौसर को बहुत अच्छे से रखा हुआ हूँ? अच्छा ये दिखा के कौसर के घर में एसी कहाँ लगी हुई है, वॉशिंग मशीन कहाँ रखी हुई है, काम वाली कहाँ है, गाड़ी कहाँ रखी हुई है इसकी, ये सब दिखाना। ये राशन वाशन तो गरीब से गरीब इंसान भी अपने घर में भरवा के रखता है। क्या जताना चाहता है कि तू कौसर को भूखा नहीं मार रहा है? अरे शर्म आनी चाहिए तुझे घोंचू, डूब के मर जाना चाहिए। और इन सब झगड़ों के पीछे, सब बातों के पीछे की क्या सच्चाई है वो सारा कुछ मैं आप लोगों के साथ में शेयर करूँगी। कौसर का मुंह कैसे खुला और गोंचू ये सब क्यों दिखा रहा है, क्या हुआ है, क्यों गोंचू का मुंह खुला हुआ है, मेहमान क्यों आ रहे हैं, सारी कोई बातें पता चलेंगी। तो बस वीडियो को एंड तक के ज़रूर देखना। यहाँ पे बोल के बता रहा है कि कौसर सोई हुई है, पूरा घर दिखा रहा है, बाहर का दिखा रहा है और बता रहा है कि कौसर सोई हुई है। तो कौसर सोई हुई थी तो तूने घर का कौन सा काम कर दिया? वहाँ पे तो तू नौकर लगा पड़ा रहता है, वहाँ जाते साथ में मोटर चला दूँ, अब्बू को दाढ़ी बना के लेके आ जाऊँ और मार्केट लेके आ जाऊँ, सब्जी लेके आ जाऊँ, वहाँ पे तो तू पूरा नौकर बना रहता है। वो चीज़ों को दिखाया करना बार बार कि तुझे कैसे नौकर बना के रखी है पिटारा ने, वो सब नहीं दिखाता। यहाँ पे दिखाने की कोशिश कर रहा है कि मैं कौसर का नौकर बना हुआ हूँ। वाह गोचू, क्या दिमाग लगाती है पिटारा, जैसे वो डुगडुगी बजाती है वैसे तू नाचता है। शर्म कर शर्म। अब देखो इसने क्या बोला कि अब्बू को पिटारा कहीं पे खाने पे लेके जाने वाली है, तो इसके लिए हम आ, मैं जा रहा हूँ हलीमा को कौसर के पास छोड़ने के लिए। तो क्या वो जो इन लोग खाने पे जा रहे थे तो कौसर को नहीं ले जा सकते थे? अगर कौसर साथ में चली जाती तो क्या वो ज़्यादा खा लेती, या ऐसा क्या हो जाता कि इन लोगों ने कौसर को ले जाना मुनासिब नहीं समझे? ऐसे तो इन लोग रमज़ान को ले लेके घूमते रहते थे। वो जो एक इसका पता नहीं क्या रिश्तेदार बना हुआ है वो चश्मीटू, वो उसके दोनों बेटियां और सबको जमा कर कर के पिटारा खिलाती है, घुमाते रहती है, ले लेके साथ में फिरते रहती है। तो कौसर को क्यों नहीं लेके गए? कौसर को अगर लेके चले जाते तो इनका क्या चले जाता? ये जैसे कि बोल रहा है कि पता नहीं हम कभी भी आ सकते हैं, तो इसके लिए मैं हलीमा को कौसर के पास छोड़ रहा हूँ। तो कौसर को क्यों नहीं लेके गए?
ये यहाँ पे सवाल बनता है ना, क्यों नहीं? ऐसा तो है नहीं कि सिर्फ आदमी आदमी जा रहे हैं, औरत कोई साथ में नहीं है, इसके लिए कौसर नहीं गई। पिटारा जा रही है ना साथ में, तो फिर कौसर क्यों नहीं? बाकी ये सारा कुछ प्री प्लान ड्रामा था, ये गोंचू से पता चल गया। गोंचू ने इस चीज़ का प्रूफ दे दिया जब हलीमा गाड़ी से उतर रही थी और ये जो पानी का टैंक है वो लेके जब जाने लगा तो इसने क्या बोला कि कौसर देखो अब चेहरे पे उसके मुस्कुराहट आती है कि नहीं आती है, वो क्या रिएक्ट करती है जब मैं उसको बताऊंगा कि हलीमा को मैं उसके पास में छोड़ने के लिए आया हूँ। तो इसको कैसे पता था कि वो कुछ रिएक्ट करेंगी? तो यहाँ से ये बात साबित होती है कि ये सारा प्री प्लान ड्रामा था। अब यहाँ पे आप लोग ये देखो कि दो साल से लोग बता रहे हैं कि कौसर इसकी वाइफ है गोंचू की और पिटारा की सौतन है, लेकिन अभी से पहले कभी पता ही नहीं चला कि कौसर ने इस तरह से झिड़की दी होंगी या इस तरह से जवाब दी होंगी या गुस्सा अपना जाहिर की होंगी। हालांकि कौसर के साथ में क्या क्या पिटारा ने नहीं की, लेकिन वो हमेशा दांत दिखाते रहती थी। इस बारी ये इतना गुस्सा क्यों दिखाई? और यहाँ पे कौसर को लेके अभी भी इसके जो थूके हुए सपोर्टर है वो दुनिया भर की बातें कर रहे हैं कि अभी वो किसी के रिश्तेदारों के राब्ते में आ गई है, इसको भड़काया जा रहा है, ये किया जा रहा है, वो किया जा रहा है। अरे भाई अकल के दुश्मनों, थोड़ी सी अकल रखो, क्या बातें करते हो, तुम लोग को शर्म नहीं है। पिटारा ने थूक दिए तुम लोगों को, फिर भी तुम लोगों की आंखें खुलने को तैयार नहीं है। पिटारा को अगर इस तरह से वो छोड़ के जाता, सोचो, और कौसर को लेके अपने बाप को लेके खाने पे चला जाता, पिटारा को बोलता तेरे पास किसी को छोड़ के जा रहा हूँ, और फिर वापस आने के बाद में पिटारा के ही पास रात रुक जाता, तो पिटारा क्या करती और तुम लोगों को कितना रोना आता जो मुंह पे पिटारा पिटारा करते हो, पीठ पीछे उसको जेड बोलते हो। तो ये ढोंग करना तो तुम लोग बंद कर दो, क्योंकि तुम्हारी असलियतें तो आ गई है सामने कि तुम लोग कितने ढोंगी हो। और वो आया, दरवाज़ा जैसे ही फिर कौसर ने खोली वैसे ही कौसर गुस्से में वापस अंदर चली गई। इसका मतलब है कि फ़ोन पे उसको समझा दिया गया था कि तू गुस्सा करना ताकि एक न्यू कंट्रोवर्सी खड़ी हो। क्यों? क्योंकि पिटारा को व्यूज़ नहीं आ रहे, गोंचू को व्यूज़ नहीं आ रहे, कोई कंटेंट नहीं है। और जो पीछे तुमने कांड किया है पिटारा, वो उसके ऊपर लोगों का ध्यान ना जाए, वो सच्चाई बाहर ना आए, इसके लिए तुम लोगों ने कौसर वाला कांड लाए जो कि एक ही है तुम्हारे पास में, इसके अलावा तुम लोग कुछ और ला भी नहीं सकते हो। इस बार तो साफ नज़र आ रहा था कि कौसर को इन लोगों ने बोले है ये ड्रामा करने, तो कौसर ड्रामा करती करी है। लेकिन अगर कौसर सच में इसकी वाइफ है तो उसको अपना हक जब मांग के नहीं मिल रहा है तो छीन के लेना चाहिए। रही बात पिटारा जो डिवोर्स का धमकी देते रहती है कौसर को कि तेरी डिवोर्स करवा दूंगी, डिवोर्स दिलवा दूंगी, गोंचू से डिवोर्स करवा दूंगी। तो कानून है भाई, कानून का सहारा लेके वो पिटारा को ठुड्डे लगा सकती है, लेकिन पिटारा तो सास बनी हुई है ना, रह रह के डिवोर्स की धमकी दिलवाती है। बोल पिटारा अपनी औलाद के आगे खड़े रहे और बोल के तू डिवोर्स की धमकी नहीं दिलवाती है इसको। कितनी तू मक्कार और जुलूमगार औरत है ना, वो साफ नज़र आता है। यहाँ पे ये जो थूकी हुई चमची है, इसको ये नहीं नज़र आया कि खाने पे ही तो जा रही थी ना, कौन सा आउट ऑफ कंट्री लेके जा रही थी ससुर को। तो अगर कौसर को भी साथ में ले लेती तो उसका क्या बिगड़ जाता, क्या खा लेती कौसर, क्या कर लेती। अगर ये ड्रामा नहीं भी किए कौसर ने, अगर सच में भी किए तो उसका करना बनता था ना। खाने पे ही तो जा रही थी तो कौसर को क्यों नहीं लेके गए? यहाँ पे ये बात के ऊपर आवाज़ उठानी चाहिए। तो बोल रहे हैं कि कौसर के अंदर बड़े नखरे आ गए, उसको लोग भड़का रहे। अच्छा, अरे बाबा, जब पिटारा किसी की भड़काई में नहीं आ सकती है तो कौसर के अनाज छोड़ के कुछ और खा रही है। पहले तो तुम लोग बोलते थे हीरा वाले लोगों को भड़का रहे हैं, अब कौन भड़का रहा है? बस कुछ ना कुछ झूठ बोलने के लिए चाहिए, कुछ ना कुछ ड्रामा करने के लिए चाहिए, कौसर को गंदा करने के लिए। थूकी हुई सब सपोर्टर थोड़ी सी ना खुदा का खौफ का, तेरे आगे भी अल्लाह ने औलादे दिया है ना, तो थोड़ा खुदा का खौफ खा। अच्छा, घोंचू ने गाड़ी में बैठ के जो बातें किया है कि मैं जब हलीमा को छोड़ के निकला तो कौसर गुस्सा कर रही थी, गुस्से में बोल रही थी कि क्या इतना लेट आओगे? तो मैंने बोला हाँ मेरे बच्चे भी है, वो बड़े हैं, वो समझदार है, उनके साथ में भी मुझे टाइम स्पेंड करना है, मैं तुम्हारे पास ही डेली रहता हूँ। तो इसके ऊपर तो मुझे बड़ी हंसी आई। दिन रात तो तू पिटारा के आगे पीछे धूम हिलाते फिरता है, तो तू कब इसके पास रहता है जो तू बोल रहा है कि डेली मैं कौसर के पास रहता हूँ? पहली बात तो ये, यहाँ पे इतना बड़ा झूठ। अच्छा, पहले लोग बोलते थे कि कौसर के पास में बच्चे नहीं हैं और पिटारा के पास में बच्चे हैं, इसके लिए गोंचू यहाँ पे रहता है। और अब अगर देखोगे तो कौसर के पास में छोटा बच्चा है, कोई है ही नहीं उसके पास में, तो अब तो गोंचू का बनता है ना कि ज़्यादा टाइम वो कौसर को दे। लेकिन नहीं, अब इतने नया निकाला कि वो बच्चे ना समझदार है तो उनको मेरी ज़रूरत है, तो उनके पास में मुझे ज़्यादा रहना चाहिए, तो मैं तुम्हारे पास में रहता हूँ तो अब उनके पास। अरे भाई, तुम लोग कितना लोगों को उल्लू बनाओगे? आप लोग खुद बताओ, जो लोग सुन रहे हैं, क्या ज़्यादा ज़रूरत सितारा को और उसके बच्चों को है गोंचू की, या कौसर के छोटे बच्चे को और कौसर को है, जो कि कौसर के पास में कोई भी नहीं है। पिटारा के बच्चे बल्कि समझदार है, पिटारा को ज़रूरत नहीं है।
वो एक दूसरे को संभाल सकते हैं। लेकिन कौसर के पास तो कोई भी नहीं है, उसका बच्चा भी छोटा है, तो वहाँ पे रहना चाहिए ना। लेकिन ये बता रहा है कि नहीं भाई, इसको तो बड़े बच्चों के पास में रहना चाहिए। वाह गोचू वाह, कितना गेम खेलेगा। अब ये बात लेके आ गए कि वो बड़े बच्चों को ज़रूरत है। पहले तो बोलते थे कि बच्चों को ज़रूरत है, कौसर का बच्चा नहीं है इसके लिए उसको टाइम नहीं देता है। अब बोल रहा है बड़े बच्चों को ज़रूरत है। क्या एक्टिंग करवाते हैं ना बच्चों से भी कि मैं प्रिंसेस हूँ, मम्मा क्वीन है और तुम राजा हो। कितना अच्छा एक्टिंग करवाते हो। अरे कितना सिंपैथी लोगे बच्चों के नाम पे, थोड़ी सी शर्म करो, डूब के मर क्यों नहीं जाते तुम लोग। और ये खुद जता रहा था रेस्टोरेंट में जाके, तैयबा को बोल रहा है कि सिर्फ अपन दोनों आए हैं, तो तैयबा भी कंफ्यूज हो गई कि हाँ बोलना है या ना बोलना है। फिर वो समझ गई अच्छा मजाक कर रहे हैं, तो फिर इशारा की, फिर बोले अच्छा अब्बू तुम और मैं आए। तो मतलब कि लोग कहीं पे किसके साथ रहते हैं किसके साथ नहीं, लेकिन ड्रामा कैसे क्रिएट करना है, झूठ कैसे दिखाना है, सच कैसे छुपाना है, वो इनको कितना अच्छे से आता है ना। वहाँ पे इसने साबित कर दिया कि लोग लोगों की आंखों में धूल झोंक रही है। अच्छा एक बात बताना गोचू, जिस तरह से तू आके कौसर ने गुस्सा की, कौसर ने इस तरह से बोली, कौसर की तू आ, जो काला चेहरा है, है ना, काला चेहरा ही दिखाने की कोशिश कर रहा था ना कि देखो काले दिल की है, काले चेहरे की है वो औरत, तो तू जो दिखाने की कोशिश कर रहा था, तो पिटारा तो शुरू से लेके आज दिन तलक के आ, तेरी इज्जत की धज्जियां उड़ा रही है, तेरे को कुत्ते की तरह मारती है, तेरी बिल्कुल भी इज्जत नहीं करती है। कभी तेरे से गाड़ी की चाबी छीन लेती है, तो कभी तुझे घर से निकाल देती है, तो कभी तुझे इतना मारती है कि तेरी आंख के नीचे सूजन चढ़ जाती है। वो वीडियो भी तूने डिलीट कर दिया है। अगर हिम्मत है तो वो वीडियो पब्लिक कर, ताकि लोगों को पता चले कि पिटारा ने तुझे कैसे कुत्ते की तरह मारी थी। क्यों वो पब्लिक नहीं करता, वो वीडियो को क्यों हाइड कर दिया? याद है ना आप लोगों को, जब असगर आने वाला था तो गोचू दो दिन के लिए गायब हो गया था, घर से निकला और फिर गायब हो गया था। तो वो गायब नहीं हुआ था, वो रिटर्न वापस आ गया था और फिर पिटारा ने इसको कुत्ते की तरह मार के वापस भेज दी थी। क्यों? क्योंकि उसको असगर के साथ में रंगरीलियाँ मनानी थी और ये बात गोचू को भी पता थी कि असगर के साथ में इसको सोने जाना है। इसके लिए ये वहाँ से चुपचाप जा रहा था गांव के, मैं गांव चले जाता हूँ, तू अय्याशी कर ले। लेकिन फिर पता चला कि इसकी माँ को पता चल गया है, शक हो गया है। इसके लिए इसकी माँ ने फिर गोंचू को कॉल की, गोंचू को वापस घर पे आना पड़ा और फिर पिटारा ने अपनी माँ से खूब झगड़ा करी कॉल पे और गोंचू को कुत्ते की तरह मारी। फिर गोंचू वापस से गांव गया कि ठीक है मैं जाता हूँ, मार खा लिया हूँ मैंने, अब मैं चला जाता हूँ, तो तू है ना अपने जीजा के साथ में अच्छे से मस्तियाँ कर ले, रंगरीलियाँ मना ले, अय्याशियाँ कर ले।
फिर ये चुपचाप चला गया। तो ये सारी बातें तूने आके क्यों नहीं बताया? जैसे तू अभी कौसर की काला चेहरा दिखा रहा है कि देखो इसने मेरे पे गुस्सा की, इसने इतनी गंदी औरत है ये कि ये बोल रही है कि अच्छा तुम वहाँ रुकोगे, तो वो सारी बातें पिटारा की भी आके बताना चाहिए था कि पिटारा तुझे कैसे धोती है, कैसे वो तेरी बेइज्जती करती है, वो दिल की कितनी काली है, वो कितनी जलील औरत है, उसके बारे में आके बताने की हिम्मत नहीं है तेरे अंदर। उसकी सच्चाई बताना, इतनी अगर तेरे में हिम्मत है तो पिटारा की सच्चाई आके बता। उसके बारे में बोलेगा तो पता है ना कि कुत्ते की तरह मारेंगी वो तेरे को। यहाँ पे कौसर के बारे में तू फौरन आके मुंह खोल के बकवास कर लिया। और कहाँ तो पिटारा बोलती है तेरह साला मोहब्बत थी ये, तेरह साला मोहब्बत के लिए आके मुंह खुल गया। और जिसको पसंद नहीं करता था, जैसे कि पिटारा बोलती है कि गोंचू पिटारा को पसंद नहीं करता था, है ना, ज़बरदस्ती शादी करवा दी गई थी। क्यों? क्योंकि उसके अब्बा गुजरने वाले थे ना, तो ज़बरदस्ती गोंचू के साथ में शादी करवा दी गई थी। और देखो पिटारा की हर बात सुनता है, जैसे वो नचाती है वैसे नाचता है। वो इतना जलीलो ख्वार करती है, उसके सामने सोती है, इसके उसके साथ में, इसके उसके साथ में रिलेशन रखती है। गोंचू कोई बात आके पिटारा की नहीं बताता। फिर भी तेरह साला मोहब्बत कौन है? वो कौसर, जिसकी आके ये बुराइयां करता है, जिसकी काला चेहरा दिखाने की कोशिश करता है। तो यहीं से आप लोग समझ सकते हो कि ये सारा कुछ पिटारा करवाती है और पिटारा कितनी बड़ी गेमर है और गोंचू किसका लट्टू बना रहता है वो भी आप लोगों को समझ में आ गया होगा। और तेरह साला मोहब्बत के ऊपर तो मुझे हंसी आती है। गोंचू तेरे में हिम्मत है ना तो पिटारा की सच्चाई आके बता, तो हम समझेंगे कि हाँ भाई तू हर एक बात आके बताने को तैयार है। कौसर की बुराई करने बैठ गया, लख दी लानत है तेरे ऊपर। अब यहाँ पे ये देखो कि इतना जलील है ये गोंचू, इतना जलील है। पिटारा आके कैमरे के सामने बैठ के गोंचू को गालियाँ खिलवाने वाली बातें करती है, कौसर की बुराई करती है, सिंपैथी लेती है, बताती है कि ये लोग मेरे साथ में क्या कर रहे हैं। और गोंचू का वहाँ पे बिल्कुल भी मुंह नहीं खुलता है कि पिटारा तू कैसे आके कैमरे पे बैठ के हमें गालियाँ खिलवा रही है और मेरी बुराइयाँ कर रही है। वहाँ पे इसका मुंह नहीं खुलता है और बेशरम की तरह आके बैठ के कौसर की बुराई कर रहा है। यहीं से पता चलता है कि ये कितना बड़ा दल्ला है अपनी बीवी का। अब ये बात तो फिर यहाँ पे भी साबित हो गई कि ये गोंचू कैसे इसको यहाँ वहाँ इदारों के पास में, बड़े-बड़े ऑफिसरों के पास में कैसे छोड़ छोड़ के आता था पैसे के लिए। सोचो पैसे के लिए जब अपनी बीवी को ये ऑफिसरों के पास में जा जा के और कभी कहाँ तो कभी कहाँ छोड़ छोड़ के आ सकता है, तो यहाँ पे आके वो जैसे वो बताएंगी कि जाओ कौसर की बुराई करो तो ये नहीं करेगा? बिल्कुल करेगा भाई, क्या गालियाँ नहीं खाएगा? बिल्कुल खाएगा भाई। पैसे का भूखा और लालची आदमी है ये, दल्ला आदमी है। अच्छा ये देखो कि इसने जब ये पूरा जब व्लॉग ख़त्म हुआ तो इसने बोला कि आज मैं बच्चों के साथ में यहीं सोऊंगा। तो आप लोग ये बताओ क्या ये कौसर को ला के नहीं रख सकता था? हाँ, कौसर भी तो यहाँ पे आके सो सकती थी ना, ऐसा तो नहीं है कि कमरों की कमी है, कौसर भी यहाँ पे आके रुक सकती थी, लेकिन नहीं, इन लोगों ने कौसर को वहाँ पे आखिरी कोने में फेंक दिए और पूरी फैमिली एक साथ रह रही है। क्यों, कौसर के साथ में कोई और था क्या गोचू, जो कौसर वहाँ पे अकेली थी? और हलीमा के बिना पिटारा ने कैसे अपने आप को संभाल ली, मेरे तो ये नहीं समझ आ रही है। अरे कितनी मक्कारी करोगे, कितना झूठ बोलोगे, शर्म करो, डूब के मर जाओ तुम लोग। तो चले इस वीडियो को मैं यहीं पे एंड करती हूँ। वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना। वीडियो पसंद आएंगी तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब भी कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अल्लाह हाफिज़। अच्छा ये सारे ड्रामे की जो पूरी कहानी है ना वो मैं आप लोगों को बहुत जल्दी नेक्स्ट वीडियो में या उसके नेक्स्ट वीडियो में बता दूंगी, इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में ही बताने की कोशिश करूंगी। तो चले मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अल्लाह हाफिज़।